जी नमस्कार साथियों, कैसे हो आप सभी लोग। आपको हम डेली डेली एक क्लास प्रोवाइड करा रहे हैं। तो इस क्लास का सिर्फ उद्देश्य ये है कि जो आपके चल रहे हैं SSC GD के पेपर, इन्हीं पेपरों को ध्यान में रख करके इस क्लासेस को आप तक पहुंचाया जा रहा है। तो ये क्वेश्चंस हम कहाँ से कलेक्ट करके लेके आते हैं, जिन स्टूडेंटों का पेपर हो गया वो स्टूडेंट मुझे बताते हैं कि इस टाइप के क्वेश्चन आ रहे हैं और कुछ क्वेश्चन उनको याद भी हो जाते हैं, तो वही हम बिल्कुल हूबहू प्रश्न इसमें लेकर के आ रहे हैं। तो ये एक छोटा सा सेशन रहता है पंद्रह बीस मिनट का। इस सेशन को आप लोग बहुत ही ध्यान से सुनेंगे और समझेंगे, एक एक प्रश्न को समझेंगे। तो आपके जो हिंदी के बीस क्वेश्चंस आ रहे हैं SSC GD में चालीस अंक, तो ये पूरे चालीस अंक आपको मिल जाएंगे। मैं ऐसी उम्मीद के साथ इस क्लास को आप तक पहुँचाने का प्रयास करता हूँ। चलिए आइए स्टार्ट करते हैं बिना वक्त गंवाए। सभी लोगों का स्वागत है result guru के यूट्यूब चैनल पर। मैं विकास इस क्लास को करता हूं बेहतर तरीके से स्टार्ट। चलिए सबसे पहले देख लीजिएगा आपके मोबाइल लैपटॉप की स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर वन दिया गया है। इसमें क्या पूछा गया क्वेश्चन नंबर वन में देखिएगा, इसमें सबसे पहले क्या पूछा गया है, इसमें लिखा है दिए गए वाक्य में रेखांकित अंश को प्रतिस्थापित है करने के लिए सबसे उपयुक्त विकल्प का चयन करें। अब वाक्य में प्रतिस्थापित क्या करोगे, प्रेम का मूल्य, प्रेम का मूल्य मापा नहीं जाता, प्रेम का मूल्य मापा नहीं जा सकता। तो इसका मतलब क्या है, प्रेम का मूल्य मापा नहीं जाता, ठीक है, मापा नहीं जा सकता। इसको क्या बोलोगे, बोलो प्रेम का मूल्य बताइए इसको रेखांको तो मतलब गिना नहीं जा सकता, जोड़ा नहीं जा सकता, आंका नहीं जा सकता, मतलब नापा नहीं जा सकता। प्रेम का जो मूल्य है, प्रेम कितना कौन किससे करता है, इसका मूल्य कभी मापा नहीं जा सकता। जिस प्रकार से हम प्रेम की बात करें, भगवान राम में भी प्रेम था तुलसीदास को, तो उसका मूल्य कभी भी आंका नहीं जा सकता। भैया यशोदा को कृष्ण कन्हैया से जितना प्रेम था, उस प्रेम को कभी आंका नहीं जा सकता है। इस बात को आप जान लीजिएगा। प्रेम कैसा है, प्रेम अपने आप में एक दया भाव, प्रेम भाववाचक संज्ञा है। तो ये संज्ञाएं भाववाचक होती हैं, इनको कभी भी आंका नहीं जा सकता है। पॉजिटिव संदर्भ में ये कैसी होती, अतुलनीय होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर दो आपके सामने आ चुका है। इसमें लिखा है दिए गए शब्द का समानार्थी शब्द चुने। यहाँ पर लिखा है एकांत। एकांत मतलब कहाँ होते हैं, कहते हैं एकांत में पढ़ाई करो, एकांत में पढ़ाई करो, जहाँ पर कोई ना जाए वहाँ पर उसे एकांत कहते हैं, ठीक है। तो एकांत का मतलब क्या बन जाएगा, एकदम से शून्य, शून्य। तो राइट आंसर यहाँ पर डी बनेगा। एकांत का मतलब क्या बन जाएगा my dear student, यहाँ पर बन जाएगा शून्य। तो दो का राइट आंसर यहाँ पर डी हो, दो का राइट आंसर यहाँ पर डी हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्ड आपके सामने आ चुका है। इसमें लिखा दिए गए शब्द का समानार्थी शब्द का चयन करें, सिलेक्शन करें, चुनाव करें। इंद्र, इंद्र का मतलब यहाँ पर समान क्या बनेगा, इंद्र का मतलब धनद बनेगा, वाशव बनेगा, या फिर परिजात बनेगा, या फिर सोम बनेगा। देखो सोम का मतलब क्या होता है, ये तो अमृत का पर्यायवाची होता है, सोम होता है, अमीय होता है, सोम अमीय।
अमृत का पर्यायवाची। अगर इंद्र इंद्र देखो, इंद्र जो है वो पुल्लिंग में है, अगर इंद्र का आपसे स्त्रीलिंग पूछा गया होता तो इंद्राणी हो जाता। क्या हो जाता? इंद्राणी। लेकिन इंद्र का समानार्थी बनेगा वासव। क्या बनेगा? वासव। जो ये लास्ट में वाह वाह है, हालांकि दंतोष्ट वाला होता है वाह, अनंत नहीं बनेगा। परिजात का तो वृक्ष है था, परिजात का पौधा था, एक बार मोदी परिजात का पौधा लगाया भी था, ठीक है, बड़ा ही चर्चा में आया था। पॉइंट को जान। क्वेश्चन नंबर फोर आपके सामने दिए गए शब्द का विलोम शब्द बताइए। सुलभ। सुलभ का मतलब क्या होता है? जो सहज हो उसे कहते हैं सुलभ, लेकिन इसका विलोम बताना है। सुलभ मतलब जो सहज हो, सरल हो, उसे क्या कहते हैं? सुलभ। तो उसे कहते हैं सुलभ, जो सहज हो, सरल हो, लेकिन इसका विलोम बनेगा यहाँ पर बी वाला राइट आंसर दुर्लभ। दुर्लभ, दुर्लभ, दुर्लभ मतलब जो कठिन हो उसे दुर्लभ कहते हैं, हालांकि कठिन को नीरस भी कहते हैं, हार्ड, और सुलभ को सिंपल कहते हैं, साधारण, ठीक है। इस प्रकार से आप जानें। लभ्य क्या होता है? लभ्य अलभ्य ये नहीं बनेगा, ठीक है, निर्लभ्य भी नहीं बनेगा, लभ्य भी नहीं बनेगा, राइट आंसर यहाँ पर भी बन, ठीक है। ऐसे ही विलोम शब्द पूछे जा रहे हैं, सुख का दुख है और दिन का रात है, ठीक है, ये ऐसे नहीं पूछे जा रहे, थोड़ा हटके आ रहे हैं क्वेश्चन, लेकिन क्वेश्चन वही आ रहे हैं तो आपका सिलेबस मेंशन था, और कुछ टॉपिक अलग से आ रहे हैं तो मैंने अलग से टॉपिक करा दिए हैं। चैनल पर जाओ, प्ले लिस्ट ढूंढ लो तो टॉपिक कमज़ोर हो आपका। क्वेश्चन नंबर फाइव, रिक्त स्थान की पूर्ति के लिए सबसे उपयुक्त शब्द का चयन करें। यहाँ पर लिखा बैलों के कंधों पर पड़ा था। बैलों के कंधों पर क्या पड़ा था? जुए या फिर जुआ या फिर जुआ या फिर जई। देखो ये जुए नहीं होगा, ये तो वर्तनी ही गलत लिखी है, तो राइट आंसर यहाँ पर सी। तो बैलों के कंधों पर जो पड़ा रहता है उसको जुआ बोला जाता है। क्या बोला जाता है? जुआ बोला जाता है, जो एक प्रकार की लकड़ी टाइप की होती है उसको जुआ बोला जाता है। सो दैट राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स आपके सामने आ जाएगा। क्या लिखा है देखो, अच्छा क्वेश्चन है, इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। दिए गए वाक्य का वह सेगमेंट ज्ञात करें, वह हिस्सा ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि है। यदि कोई त्रुटि नहीं है तो कोई त्रुटि नहीं चुने, ठीक है। चलिए आइए, सबसे पहले यहाँ पर पॉइंट नंबर वन में लिखा मैं भूखा हूँ, क्या करूँ, खा लो। पॉइंट नंबर दो में क्या लिखा है, और मुझे बहुत तेज, और मुझे बहुत तेज प्यास भी लगा है। अरे प्यास भी लगा है नहीं होना चाहिए था, तो तीसरे वाले सेगमेंट में गलती, प्यास भी लगा के जगह पर लगी। प्यास अपने आप में एक स्त्रीलिंग शब्द है, हाँ, तो यहाँ पर लगी। अब देखो तीसरा कहाँ लिखा है, तीसरा देखो ये लिखा है यहाँ पर, तीसरा तीसरे पर लिखा है। के हिसाब से आपको जवाब करना है, तो हालांकि ए बी सी डी हो तो आप सी वाले ऑप्शन को चूज करें, तीसरा वाले पे तीसरा लगा है, तो इस प्रकार से यहाँ पर प्यास लगा है, प्यास लगा नहीं प्यास लगी है, इस प्रकार से।
क्वेश्चन नंबर आपके सामने सेवन आ गया, इसमें लिखा आधे से अधिक लोगों की मिलकर एक राय, मतलब आधे से ज़्यादा अगर लोग मिल जाए, जैसे मान लो लोग हैं पचास, पचास लोग हैं, पच्चीस से ज़्यादा आपके तरफ हो गए, मान लो तीस हो गए, चालीस हो गए, पैंतालीस हो गए, ठीक है, बत्तीस हो गए, तो उसे क्या कहा जाएगा? बहुमत कहा जाएगा, सहमत कहा जाएगा, अल्पमत, अल्पमत जनमत कहेंगे, उसको बहुमत कहेंगे। क्या कहेंगे? बहुमत कहेंगे। राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन के हिसाब से ए जाएगा, नंबरिंग के हिसाब से बन जाएगा, ठीक है। तो उसे क्या कहते हैं? उसे बहुमत कहते हैं, ठीक है, राइट। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर देखिए एट, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर एट में क्या पूछा गया है? दिए गए वाक्य का वह भाग ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि है। यदि कोई त्रुटि नहीं है तो कोई त्रुटि नहीं चुने, ठीक है। बताओ, यहाँ पर लिखा है नियमित अभ्यास, पहला सही लग रहा है मुझे। मूर्ख को भी, ये भी सही लगा, चतुर बना देती है। आहा, नियमित अभ्यास मूर्ख को भी चतुर बना देता है, ठीक है। चतुर शब्द अपने आप में बना देता, यहाँ लेकर के आएगा, देना क्रिया है, देता करो यहाँ पर। तो यहाँ पर देखो सबसे पहले तीसरा वाला पॉइंट कहाँ लिखा है इसमें, इधर साइड तीसरा देखो ये लिखा है, तीसरा लिखा है, तो इस हिसाब से ऐसे करना है आपको जवाब, ठीक है। अगर आपको ये सेशन अच्छा लगे तो अपने मित्रों के मध्य इसको ज़रूर शेयर करें एक बार, और नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि सेशन कैसा लगा। ये डेली मैं आपके लिए जो मेहनत करता हूँ, ये सिर्फ आपके लिए मेहनत करता हूँ कि आपका पेपर अच्छा जाए और आपका सिलेक्शन भी इसी इसी मतलब क्लास से हो और हो, ऐसी उम्मीद के साथ मैं आपके साथ जुड़ता हूँ डेली साढ़े नौ बजे। अब यहाँ पर क्वेश्चन नंबर नाइन, यहाँ पर लिखा है रिक्त स्थान की पूर्ति के लिए सबसे उपयुक्त शब्द का चयन करें। देखो पहले सेंटेंस को पढ़ो ध्यान से। उनकी शंका का तुम ही कर सकते हो, उनकी शंका का तुम क्या कर सकते हो, हल कर सकते हो शंका का, या शंका का समाधान होता है, या शंका का निराकरण होता है, या शंका का निपटान होता है। देखो शंका का हल नहीं होगा, समस्या का हल होता है, समस्या का हल होता है, शंका का समाधान। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा ये वाला समाधान आ जाएगा। राइट आंसर नंबरिंग के हिसाब से तीन और ए हिसाब से सी आएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन आपके सामने आ गया। इसमें लिखा दिए गए वाक्य, दिए गए सेंटेंस का वह सेगमेंट ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि है। यदि कोई त्रुटि नहीं है तो कोई त्रुटि नहीं है चुने। यहाँ पर क्या लिखा है, पति पत्नी नंबर एक है के झगड़े का हेतु, नंबर दो है क्या हो सकता है। अच्छा, पति पत्नी के झगड़े का हेतु क्या हो सकता है, अब बताओ। इसमें क्वेश्चन अच्छा है, ठीक है। तो यहाँ पर तीसरे वाले में दिक्कत है, यहाँ पर क्या हो सकता है, क्या हो सकता है, यही नहीं होना चाहिए। राइट आंसर यहाँ पर तीसरा वाला कहाँ, ए पर है ये। इस प्रकार से आपको करना है, क्या हो सकता है नहीं होना चाहिए, ठीक है।
अंगीकार, संविधान को कोई अंगीकार किया गया, अंगीकार का मतलब क्या बनेगा? विलोम, इसका उल्टा। अंगीकार तो वैसे स्वीकार होता है अगर समान की बात करें, ठीक है, अंगीकार स्वीकार होता है अगर समान या समानार्थी पर्यायवाची की बात करते हैं, लेकिन होगा नहीं। तो मक्कार धिक्कार क्यों होगा? अंगीकार का मतलब बहिष्कार, बहिष्कार। अंगीकार किसी का समर्थन कर देना, बहिष्कार किसी का विरोध कर देना, विरोध करना। राइट आंसर यहाँ पर बी होगा my dear friend. Question number twelve आपके सामने आ चुका है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व यहाँ पर क्या लिखा, उस विकल्प का चयन करें जो निम्न मुहावरे का अर्थ व्यक्त करता है। आफत सिर पर लेना, आफत सिर पर लेना क्या बनेगा? समस्या का सामना करना, या फिर तंग करना, या फिर स्वागत करना, सु प्लस आगत, सु प्लस आगत स्वागत करना, यह संधि जाता है। झगड़ा मोल लेना। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का राइट आंसर यहाँ पर क्या बन जाएगा बोलो? तो यहाँ पर बन जाएगा हाँ झगड़ा मोल लेना, मतलब आफत सिर लेना, आफत सिर लेना मतलब झगड़ा मोल लेना। राइट आंसर डी हो जाएगा, राइट आंसर डी जाएगा। नेक्स्ट देखो क्वेश्चन नंबर थर्टीन, कितना अच्छा क्वेश्चन है, इस पर लगाइए, इंपॉर्टेंट। देखिएगा, रिक्त स्थान पूर्ति सबसे उपयुक्त शब्द का चयन करें, सिलेक्शन करें, चुनाव करें शब्द का। देखिएगा, कई सौ वर्षों तक भारत के खाली स्थान पराधीनता की बेड़ियां पड़ी रहीं। तो बोलो बेड़ियां कहाँ पड़ती हैं? बेड़ियां माथे में पड़ती हैं या पैरों में पड़ती हैं, शरीर में पड़ती हैं, गले में पड़ती हैं? बताओ, इतना तो आपको पता ही होना चाहिए। आप एक हिंदी भाषी स्टूडेंट हैं, आपने हिंदी को सेलेक्ट किया है। बेड़ियाँ जो पड़ती हैं वो पैरों में पड़ती हैं, पैरों में। कई वर्षों तक भारत के पैरों में पराधीनता की बेड़ियाँ पड़ी रहीं। फिर इसके बाद बहुत लोगों ने प्रयास किया और लोगों ने प्रयास करके फिरंगियों को भगा दिया और अपना संविधान लागू कर लिया पूर्ण रूप से। जनवरी उन्नीस सौ पचास के बाद स्वतंत्र हो गए। लिख दीजिएगा सभी स्टूडेंट, जय श्री राम की। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन यहाँ पर है, सिंह मतलब सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करें। बोलो यथा शक्ति, यथा शक्ति और या शक्ति और अनाहुत। तो यहाँ पर सही वर्तनी किसकी बनेगी? देखो ये यथाशक्ति शुद्ध माना गया था, तो यथाशक्ति मतलब शक्ति के अनुरूप, ठीक है, यहाँ पर शक्ति के अनुरूप राइट आंसर यहाँ पर क्या बन जाएगा? यथाशक्ति बन जाएगा। राइट आंसर क्या बन जाएगा? यथाशक्ति, ऑप्शन राइट है। ये भी पूछी जाती है, हालांकि पूजनी देखो ऐसे शुद्ध लिखा जाता है, हम डेली आपको बताते हैं ये ऐसे प्रश्न आप जरूर या आशीर्वाद में वह पर उड़ता है आशीर्वाद, ठीक है। और अगर कवयित्री लिखा जाए तो कवयित्री ऐसे ही लिखोगे, अगर अंत्याक्षरी लिखा जाए अंत्याक्षरी, अंत्याक्षरी इस प्रकार से करोगे। कैलाश में हमेशा आप रा वाला सा शुद्ध मानोगे, यहाँ पर ए वाला शाह नहीं चलेगा, मैं फिर बता रहा हूँ आपको, ज़्यादा मत लगा।
क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, दिए गए वाक्य प्लस अंश वाक्यांश के लिए एक शब्द दीजिए जिसके पार देखा जा सके। क्या बनेगा? पार्थिव बनेगा, पराग बनेगा, प्रदोष बनेगा, पारदर्शी। देखिएगा यहाँ पर जिसके पार देखा जाए ट्रांसपेरेंट होता है उसे पारदर्शी कहें। हालांकि प्रदोष में यहाँ पर उपसर्ग पूछेगा तो प्र उपसर्ग बता देना, ठीक है। यहाँ पर पार्थिव पृथ्वी से जुड़ा होता है, पराग भी नहीं। Right answer. Question number seventeen है, सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करें। तो यहाँ पर क्या बनेगा सही वर्तनी? पुत्र वधु, या फिर ये पुत्र वधु, या फिर ये पुत्र वधु। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, का राइट आंसर करें, जल्दी से बोलें। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का राइट आंसर क्या बनेगा? देखो ये पुत्र वधु लिखा जैसे, ये छोटी की मात्रा है तो राइट आंसर यहाँ पर बी बनेगा। बहुत ध्यान से, पुत्र है और वधु, इसी प्रकार से कहते हैं वर वधु चाहिए। वधु का मतलब ऐसे नहीं गेस्ट हाउस में वर वर पक्ष लिखा रहता है, वधु पक्ष। वर पक्ष मतलब लड़का वाले लोग वहाँ बैठे होते, वधु पक्ष मतलब लड़की पक्ष के लोग वहाँ बैठे होते। और अगर अगर हो आप वर पक्ष से और पहुँच गए धोखे से वधु पक्ष में, लोग कहेंगे अरे कहाँ घूम रहे हो आप, क्या मतलब है, किससे मिलना चाहोगे? तो इसलिए पता होना चाहिए आपको वर पक्ष लड़का पक्ष होता है और वधु पक्ष यानी लड़की पक्ष होता है, ठीक है। पुत्र वधु इस प्रकार से, ठीक है। पुत्र की बहू क्या बनेगी? पुत्र वधु, मतलब आपके पुत्र की, आपका जो पुत्र है उसकी शादी हो जाए, ठीक है, उसी की मतलब जो पुत्र की मतलब वाइफ है वो आपके, आप उससे क्या बोलोगे? पुत्र वधु, राइट, समझ गए। क्वेश्चन नंबर एटीन यहाँ पर है, दिए गए वाक्यांश वाक्य प्लस अंश वाक्यांश के लिए एक शब्द दीजिए जिसे बुलाया ना गया हो, जिसे बुलाया ना गया हो उसे क्या कहते हैं? आहूत कहते हैं या अभिभूत कहते हैं, आरक्त कहते हैं या फिर अनाहूत कहते हैं। बोलो राइट आंसर क्या बनेगा? क्वेश्चन नंबर एटीन का राइट आंसर क्या बनेगा? जिसे बुलाया ना गया हो उसे क्या कहते हैं? जिसे बुलाया ना गया हो उसे अनाहूत कहते हैं, अनाहूत कहते हैं। एक बात और जान लीजिएगा, इसमें भी देखो ये अनाहूत लिखा है, लिखा अनाहूत और अनाहूत ये लिखा है। जब भी वर्तनी की बात करेंगे तो अनाहूत इसको भी सही मानेंगे। हालांकि पेपर में ये ऐसे लिख के आया था अनाहूत, यहाँ पर छोटे ऊ की मात्रा थी तब ये गलत माना गया, तो बड़े ऊ की मात्रा है तब ये सही माना। इसे बुलाया ना गया हो उसे अनाहूत कहते हैं। क्या कहते हैं? अनाहूत, ठीक है। या पानी फेर देना, पिता की संपत्ति पर बेटा ने पानी फेर दिया तो मतलब संभाल लेना है, जवाब देना है, या फिर बुरा भला कहना है, या फिर बिगाड़ देना है। तो राइट आंसर बनेगा डी, बिगाड़ देना, मतलब पानी फेर देना, किसी चीज़ बिगाड़ देना, संपत्ति नष्ट कर देना, ठीक है, ऐसे।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, बीस नंबर, दिए गए वाक्य में रेखांकित अंश को प्रतिस्थापित करने के लिए सबसे उपयुक्त विकल्प का चयन करें। यहाँ लिखा है सुमन को अपने रूप पर गौरव है, सुमन को अपने रूप पर गौरव है, तो यहाँ पर गौरव के नीचे यहाँ पर रेखांकित है, गौरव के नीचे क्या रेखांकित है बताइए। गौरव का मतलब क्या होगा? दर्प होगा या फिर सम्मान होगा या फिर गर्व होगा या फिर क्षोभ होगा, ठीक है। सुमन को अपने रूप पर गौरव है, तो बताइए गौरव का मतलब अपने आप में गर्व है, ठीक है। राइट आंसर यहाँ पर सी है। माता को और पिता को अपने संतान पर भी बड़ा गर्व होता है जब वो किसी परीक्षा को निकाल के आ जाता है, एग्जाम पास करके आता है, ठीक है। तो रूप पर गौरव मत करें, अपने टैलेंट पर आप गौरव करें, गर्व करें। रूप क्या है? नश्वर है। ये तो कभी भी आपके ऐसा तो हो ही नहीं सकता अगर ये पेपर में ना आए। हालांकि आपको थोड़ा कम दिखाई दे रहा होगा, मैं पढ़ पढ़ के आपको देखो दिखा दे रहा हूँ। यहाँ पर लिखा है संसार में नंबर एक, यानी दूसरों पर आश्रित होना या निर्भर रहना एक प्रकार का पाप, सर्वाधिक हीन कर्म और आदमी के अंत बहा व्यक्तित्व को एकदम हीन तथा बौना बनाकर रख देने वाला हुआ करता है। यहाँ पर लिखा है पराश्रित या पराश्रित या परावलंबी को हमेशा आश्रय आधार देने वाले के बनकर रहना पड़ता है, जिनके इशारों पर नाचने की बाध्यता और विवशता रहा करती है। उनकी अपनी उनकी अपनी नंबर तीन पहले पहले तो होती ही नहीं होने होती ही नहीं होने या रहने पर भी उनका उसका मूल्य उसका कोई मूल्य और महत्व नहीं रहा करता। वह चाहकर भी उसके अनुसार ना तो कार्य ही कर सकता और ना ही उसे कभी पूर्ण होते हुए ही देख सकता है। इसी कारण पराधीनता का घोर पाप और चार नंबर खाली स्थान माना गया है। इसके विपरीत स्वाधीनता को नंबर पाँच का द्वार, पुण्य कार्यों का परिणाम और सब प्रकार का से श्रेष्ठ स्वीकार किया गया है। तो राइट आंसर यहाँ पर बनाने के लिए आपको देखना पड़ेगा। यहाँ पर गद्यांश बन आया है, यहाँ लिखा स्वतंत्र लिखा, परालंबी लिखा, परतंत्र लिखा या फिर स्वावलंबी लिखा। इसी प्रकार से यहाँ पर ये रिक्त स्थान नंबर दो आएगा, यहाँ पर पूछे आएगा, विवश आएगा, अधीन आएगा, नौकर आएगा। एक बार ऑप्शन भी यहाँ पर तीन नंबर पे क्या लिखा, अस्तित्व आएगा या फिर इच्छा आएगा, मर्यादा आएगा, अनिच्छा आएगा। इसी प्रकार से पॉइंट नंबर चार आकृष्ट आएगा, सर्वश्रेष्ठ आएगा, निकृष्ट आएगा या फिर विशिष्ट आएगा। इसी प्रकार से पाँच नंबर पर देखो क्या आएगा, नरक आएगा, परलोक आएगा, स्वर्ग आएगा, मृत्यु। है, ऐसे पांच क्वेश्चन आपको दिए जाएंगे। क्वेश्चन को आप लोग बड़ा आसानी से करेंगे। संसार में संसार में परालंबी नंबर एक पर क्या आ जाएगा, नंबर एक पर आ जाएगा यहाँ पर परालंबी। परालंबी यानी दूसरों पर आश्रित होना या निर्भर रहना एक प्रकार का पाप, सर्वाधिक हीन कर्म और आदमी के अंतर्भाव व्यक्तित्व को एकदम हीन तथा बौना बनाकर रख देने वाला हुआ करता है। पराश्रित या परावलंबी को हमेशा आश्रय आधार देने वाले के परावलंबी कहते हैं दूसरों पर आप हमेशा ना डटे रहें, अपने कार्य से कार्य करें, ठीक है, अपना पढ़ाई करें, अपना सिलेक्शन लें, दूसरों पर बलबूते पर मत फूलना है। तो राइट आंसर यहाँ पर बी आएगा, परालंबी। क्या आएगा? परालंबी। अब देखिएगा इसी प्रकार से सेकंड यहाँ पर देख रहे हैं, अधीन करो और देखते कट करके क्या देखो आएगा यहाँ पर आश्रय आधार देने वालों के अधीन बनकर रहना, ठीक है, जो आश्रय दे रहे हैं उन्हीं के अधीन बनकर रहना पड़ता है, उनके इशारों पर नाचने की बाध्यता, मतलब उन्हीं के हिसाब से चलना पड़ता है, ठीक है, और व्यवस्था रहा करती है। हाँ, उनकी उनकी अपनी उनकी अपनी नंबर तीन, उनकी अपनी, अब देखो नंबर तीन पर क्या जाएगा, उनकी अपनी इच्छा, उनकी अपनी इच्छा, मर्यादा नहीं, ना इच्छा, या फिर अस्तित्व, उनकी अपनी क्या इच्छा, उनकी अपनी इच्छा को यहाँ सेट करके देखो, इच्छा यहाँ पर फिल करो, इच्छा शब्द, इच्छा पहले होती होती ही नहीं, होने से या रहने पर भी उसका कोई मूल्य और महत्व नहीं रहा करता है। वह चाहकर भी उसके अनुसार ना तो कार्य ही कर सकता है और ना ही उसे कभी पूर्ण होते हुए ही देख सकता है। इसी कारण पराधीनता को घोर पाप और घोर पाप और यहाँ पर चार नंबर में क्या माना जाता है, घोर पाप और चार नंबर में क्या माना जाता है, चार नंबर निकृष्ट, निकृष्ट माना, आकृष्ट सर्वश्रेष्ठ नहीं आएगा, पाप को निकृष्ट है तो यहाँ पर निकृष्ट कर दो, यहाँ पर निकृष्ट चार नंबर पर क्या कर दिया आपने, निकृष्ट माना जाता है, क्या माना गया है कुछ। इसके विपरीत स्वाधीनता को, स्वाधीनता को यहाँ पर पांच का द्वार, पुण्य कार्यों का परिणाम और सब प्रकार का श्रेष्ठ वो क्या माना गया है, स्वाधीनता को एक प्रकार का पांच नंबर में नरक नहीं माना गया, ना परलोक ना मृत्यु, स्वर्ग माना। राइट आंसर यहाँ पर क्या आ जाएगा, यहाँ पर स्वर्ग आ जाएगा, ठीक है। इस प्रकार से अगर ये पैराग्राफ जिस स्टूडेंट ने करना सीख लिया तो SSC GD में बीस नंबर ले जाए। इसमें आप, मैं आपको फाइव क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करा रहा हूँ, लेकिन पेपर में आपके वहाँ पर दो या तीन आएंगे, पैराग्राफ थोड़ा छोटा रहेगा, ठीक है। तो आपको अच्छा पढ़ाने का प्रयास कर रहे हैं, लेकिन अगर आप लोग क्या, अगर आप लोग बहुत अच्छे से और करंट अफेयर की PDF तथा अन्य विषयों और PDF चाहते हो, हमारे इस टेलीग्राम चैनल से आप जुड़ें, निश्चित तरीके से आपको PDF मिलेंगी। तो आज का सेशन आपको कैसा लगा एक बार सभी स्टूडेंट ज़रूर बताएंगे आज के सेशन के बारे में। तो आप लोग लास्ट तक रुके रहे तो इसके लिए आपको सभी बहुत बहुत धन्यवाद। तो इसी प्रकार से आप डेली इसी टाइम पर ये आपकी लाइव क्लास होती है, तो इस क्लास में आप लोग क्या ना शांति से आंसर को देते जाएं और ये समझते जाएं कि आपके कितने आंसर सही हुए हैं। लास्ट में कमेंट करके मुझे बता दिया करिए, ताकि हम भी देख सकें कि आपने कितने क्वेश्चंस का आंसर सही किया है। मैं जो मेहनत कर रहा हूँ क्या आप उस मेहनत को साकार कर पा रहे हो या नहीं। तो चलिए नमस्कार सभी साथियों को, जय हिंद, जय भारत, जय result guru.